खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन नमस्कार स्वागत है आपका इंडिया टाइम 24 नियूज में मैं आपके साथ साक्षी सेंग किसी भी देश का सविधान उस देश की आतमा होती है सविधान एक रास्ता होता है जिस रास्ते पर चल कर देश सुक, समरिधी और विकास की तरफ कदम बढ़ाता है हमारा देश 15 अगस 1947 को अजाद हुआ था और अजाद होने के बाद हमारे देश के स्वतंतरता सैनानियों और कुछ राज निताओं ने देश के उजवर भविश्य के लिए Constitution बनाने का निर्ने लिया था क्या आप जानते हैं कि भारत के सविधान की खास बाते क्या है भारत का सविधान दुनिया में किसी भी देश का सबसे लंबा लिखित सविधान है जिसमें 22 parts में 444 articles, 12 schedules और 124 amendments है और इसमें English language version में 146,385 शब्द है इस सविधान को लिखने में total 254 pen nibs का इस्तमाल हुआ था भारत का सविधान एक हाथ से लिखा गया दस्तावेज है ना कि मशीन से इसे प्रेम बिहारी नरायन रायजादा ने अपने हाथों से italic style में लिखा था और इसके हर पन्ने को शांति निकेतन के दो कलाकार बेभार राम मनोहर और नंदलाल बोस ने अपने हाथों से सजाया था सविधान बनाने के लिए पहली सभा 9 दिसंबर 1946 को बैठी थी और इसे बनाने में 2 साल 11 महिने और 18 दिन लगे थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सविधान सभा का अध्यक शुना गया था और डॉक्टर भीम रा को इस कमेटी का चेयर्मैन बनाया गया था इस सविधान सभा के सदस्यों के कुल संख्या 389 त्यां की गई थी जिन में 292 ब्रिटिश प्रांतों के प्रतिनी थी सभा में शामिल नहीं हुए थे भारत का सभिधान 26 नवंबर 1949 को बनकर तयार हो गया था लेकिन अधिकारिक रूप से कि 26 चनवरी 1950 को लागू हुआ था और इसी दिन को हम गरतंत्र दिवस के रूप में भी मनाते हैं इंडियन कॉंसिट्यूशन पर सभिधान सभा के 284 सदस्यों के हस्ताक्षर भी हैं जिन में से 15 महिलाई थी जादतर सदस्यों ने अपने हस्ताक्षर इंग्लिश में किये थे और कुछ ने हिंदी में लेकिन अबुल कला मजाद सिर्फ ऐसे इंसान थे जिन्होंने अपने सिगनेचर उर्दों में किये थे 24 जनवरी 1950 को सभिधान लागू होने से दो दिन पहरे जब संसद में इस पर हस्ताक्षर किये जा रहे थे उस समय बारिश हो रही थी और सभिधान सभा के सदस्यों ने इसे शुब बताया था ये सभिधान सभा की अंतिम बैठक थी और इसी दिन सभिधान सभा के द्वारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रधम राष्ट्रपती भी चुना गया था भारतिय सभिधान दुनिया के अलग-अलग देशों से लिया गया है इसलिए इसे उधार लिया हुआ बैग भी कहा जाता है जिनमें रूस, अमेरिका, आयर्लेंड, कनाडा, औस्टेलिया, जर्मनी, जपान और फ्रांस शामिल है सभिधान का बेसिक स्ट्रक्चर गवर्मेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 पर अधारित है सभिधान के प्रती जागरुकता को बढ़ावा देने के लिए 26 नवंबर के दिन को सभिधान दिवस यानि की National Law Day के रूप में मनाया जाता है सभिधान के ओरिजिनल कौपी आज भी भारत के संसद में है जहां इसे हीलियम से भरे केस के अंदर डाल कर लाइब्रेरी में रखा हुआ है हम आपको बताने कि भारत का सभिधान देश का सबसे बड़ा लिखा गया सभिधान है तो वहीं दोसरी और अमेरिका का सभिधान सबसे पुराना और छोटा सभिधान है बहराल इस खबर में इतना ही बाके की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहें हमारे साथ और देखते रहें इंडिया टाइम 24 नियूज खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन